यहाँ पे हमारे पास में है oneplus nord 2 Dimensity 1200 processor के साथ में अपर बजट सेगमेंट का किंग, और ये है poco x3 pro जो कि है मिड रेंज सेगमेंट का किंग। तो बेसिकली इन दोनों ही किंग में हम लोग करेंगे एक Speed Test और फाइंड आउट करेंगे कि आखिरकार कौन किससे कितना बेहतर है। और आपको यहाँ पे इस वीडियो में सरप्राइजेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे, बिलीव मी। जो लोग यहाँ पे poco x3 pro लेके बैठे हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा खुशी की भी बात होगी, और जो लोग यहाँ पे OnePlus Nord लेने की सोच रहे हैं उनको ये वीडियो डेफिनेटली देखना बनता ही है। तो चलिए फिर करते हैं वीडियो को स्टार्ट। और हाँ गाइस, वीडियो अगर पसंद आती है तो चलिए इस वीडियो में लगते हैं एक लाइक एम। यहाँ पे मैं सिंपली हज़ार लाइक का यहाँ पे टारगेट रखता हूँ और विद इन वन वीक अगर ये पूरा हुआ तो एक सरप्राइज़ आप लोग लिए और लेकर के आऊँगा। तो I hope कि आप लोग इतना तो करवा ही दोगे। तो चलिए फिर करते हैं वीडियो को स्टार्ट। और हाँ, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। तो चलिए now let get started, OnePlus Nord 2 versus the Poco X3 Pro. तो फिर गाइस यहाँ पे सबसे पहले हम लोग कर रहे हैं एक बूट टेस्ट, जहाँ पे दोनों ही डिवाइस को एक साथ यहाँ पे स्विच ऑफ करेंगे और देखेंगे कि पहले कौन सा फ़ोन स्विच ऑन होकर के आ जाता है। तो देखिए गाइस, हमने दोनों को एक साथ ही यहाँ पे टैप करके छोड़ दिया है और देखिए भाई दोनों ही फ़ोन एक साथ यहाँ पे स्विच ऑफ होना स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ पे पोको पहले बन के आ गया और भाई पोको पहले ओपन हो गया और वन प्लस बहुत ज़्यादा टाइम लगा रहा है। तो सबसे पहला भाई शौक तो हमें यहीं पे देखने को मिल गया। इसके बाद चलते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले टेस्ट की तरफ और देखते हैं कि भाई उसमें क्या शौक देखने को मिलता है हमें। तो गाइस सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं वाईफाई इंटरनेट Speed Test. यहाँ पे कई भी लोगों ने बोला था भैया मोबाइल नेटवर्क पे भी करके दिखाया करी, तो सबसे पहले वाईफाई का देख लें आप। यहाँ पे भैया poco x3 pro आ रहा है 32.4 की डाउनलोडिंग, अपलोडिंग 57.7 की, और वहीं पे nord 2 का अगर देखेंगे तो भैया बहुत बढ़िया 87.8 की आ रही है डाउनलोडिंग। दोनों के दोनों सेम वाईफाई नेटवर्क पे है, 92.9 की अपलोडिंग। एक बार दोबारा से यहाँ पे poco x3 pro में चेक करते हैं तो आप देख ले अगेन poco x3 Pro में कमी आ रहा है भाई। यहाँ पे मॉडर्न चेंज है दोनों ही फ़ोन का, प्रोसेसर चेंज है दोनों ही फ़ोन का, पता नहीं क्या पंगा है। एक बार यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क की भी चेकिंग कर लेते हैं, ठीक है। तो इसके बाद में मोबाइल नेटवर्क पे सीधे चलते हैं और देखते हैं उसमें क्या पंगे रहते हैं। इसके बाद गाइज यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं मोबाइल नेटवर्क की इंटरनेट Speed Test पे। देखिए हमने वाईफाई ऑफ कर दिया, यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क पे आ गया, नीचे रिलायंस जियो लिख करके आ चुका है। सबसे पहले यहाँ पे OnePlus Nord में दो बार यहाँ पे चेक कर लेंगे, ठीक है। तो भाई देखिए भाई यहाँ पे फोर जी प्लस लिख करके आ रहा है, कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट मिलता है भाई OnePlus Nord में, ठीक है। और देखिए फिफ्टीन की आ गई डाउनलोडिंग और वन पॉइंट फोर सिक्स की आ गई अपलोडिंग। और इसके बाद हम लोग एक बार और यहाँ पे चेक कर लेते हैं ताकि दो बार ही हम लोग दोनों ही फ़ोन में एक एक करके चेक करेंगे। सिक्सटीन की आ गई डाउनलोडिंग और अपलोडिंग आ गई है वन पॉइंट सिक्स सेवन की। तो ये इसकी मैक्सिमम स्पीड रही है OnePlus Nord की इन रिलायंस जियो मेरे एरिया में, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सेम सिम को मैंने यहाँ पे oneplus nord से निकाला और इसके बाद में उसी जो है सिम को हम लोग यहाँ पे poco x3 Pro में लगाएंगे ताकि यहाँ पे किसी को कोई शक ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इसमें भी भाई मोबाइल नेटवर्क पे शिफ्ट हो गए और देखिए यहाँ पे नीचे लिख करके आ गया रिलायंस जियो। और हम सबसे पहले यहाँ पे चेक करेंगे तो देखिए भैया यहाँ पे भी फोर जी प्लस का यहाँ पे सिंबल आ रहा है, ठीक है। तो कैरियर एग्रीगेशन इसमें भी आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे 5.76 की डाउनलोडिंग स्पीड आ रही है। गाइस देखिए भाई यहाँ पे कितनी कम है, 1.79 की अपलोडिंग, अपलोडिंग तो ठीक ठाक आ रही है, लेकिन यहाँ पे जो डाउनलोडिंग है वो बहुत ज़्यादा कम आ रही है भाई oneplus nord 2 से। तो ये तो डिफरेंस आप क्लियरली गाइस यहाँ पे विजिबल है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि भाई यहाँ पे oneplus nord में थोड़ी सी बेहतर स्पीड देखने को मिल रही है इंटरनेट के मामले में। तो गाइज यहाँ पे भैया इंटरनेट Speed Test तो हो गया, लेकिन गाइज यहाँ पे स्पीड एक्चुअली मैटर्स, तो स्पीड दूसरे चीज़ों में भी होती है। तो Kine master video editing test यहाँ पे सेम वॉलपेपर्स इंटरनली हमने लाइन बाय लाइन सेट कर लिए ताकि सेम क्वालिटी की वीडियो रहे और सेम बिटरेट और सेम क्वालिटी में यहाँ पे वीडियो को एक साथ यहाँ पे दोनों ही फ़ोन में एक्सपोर्ट पे लगाएंगे। तो ये देखिए हमने दोनों में एक साथ हमने यहाँ पे एक्सपोर्ट पे लगा दिया और देखेंगे भी स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा फास्ट है और oneplus nord काफ़ी ज़्यादा पीछे रह रहा है वीडियो को एक्सपोर्ट करने के मामले में। यहाँ पे poco x3 Pro काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फास्ट निकल के आता है वीडियो एडिटिंग में। इसके बाद गाइज हम लोग आ गए cpu throttling test में, जहां पे एक एप्लीकेशन है दोनों ही फ़ोन पे एक साथ यहां पे काफ़ी प्रेशर डालेगी उनके सीपीयू पे और देखेगी कि परफॉर्मेंस कितनी ज़्यादा थ्रॉटल करती है। तो आप देखेंगे भैया यहाँ पे poco x3 Pro में थ्रॉटलिंग काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन एक चीज़ आप देख के शॉक हो जाएंगे कि जो मैक्सिमम परफॉर्मेंस है poco x3 Pro के प्रोसेसर की वो भैया oneplus nord के प्रोसेसर से ज़्यादा मतलब बेहतर है oneplus nord 2 के प्रोसेसर से। लेकिन एवरेज परफॉर्मेंस भाई यहाँ पे oneplus nord 2 की ज़्यादा बेहतर निकल के आती है because यहाँ पे poco x3 Pro throttle कर ही जाता है। तो ये आपके सामने रिजल्ट था। इसके बाद गाइज हम लोग आ चुके हैं ऐप ओपनिंग Speed Test में। देखते हैं भैया कौन सी एप्लीकेशन कौन से फ़ोन में पहले ओपन होती है। इंस्टाग्राम यहाँ पे oneplus nord 2 में पहले ओपन हुई है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे ट्विटर भी भाई सोशल मीडिया में भैया oneplus nord 2 बेहतर परफॉर्म कर रहा है। अमेजॉन शॉपिंग एप्लीकेशंस में भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। फ्लिपकार्ट भी देखिए oneplus nord 2 में पहले ओपन हो जा रहे हैं। लेकिन DRM info की बात कर लें तो भाई दोनों में ही आपको वाइड वाइन L1 certification मिल जाता है। लेकिन एक कैच है इसके अंदर कि अमेजॉन प्राइम में गाइज यहाँ पे oneplus nord 2 में यहाँ पे फुल एच डी प्लस की क्वालिटी में आप वीडियो को स्ट्रीम करके देख नहीं सकते। आप देख सकते हैं poco x3 Pro में ज़्यादा बेटर क्वालिटी स्ट्रीम कर सकते हैं। लेकिन गाइज वहीं पे अगर यूट्यूब की बात करें तो दोनों ही 4K video की क्वालिटी को यहाँ पे प्ले कर सकते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। हालांकि अमेजॉन प्राइम को फिक्स करना पड़ेगा यहाँ पे oneplus nord 2 में। लेकिन इसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे ब्राउजिंग स्पीड की बात कर लें तो भाई ब्राउजिंग स्पीड में दोनों ही यहाँ पे बराबर ही नज़र आते हैं। कभी कभी यहाँ पे oneplus nord 2 आगे लगता है तो कहीं कहीं पे मुझे काफ़ी जगह मुझे यहाँ पे poco x3 Pro भी आगे मुझे मालूम दिया। तो ब्राउजिंग स्पीड में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जरा गेमिंग एप्लीकेशन में देख ले भैया, फ्री फायर देखते हैं पहले कौन ओपन कर देता है। गेमिंग के काफ़ी ज़्यादा लोग फैन है, लेकिन यहाँ पे देखें तो भाई क्लियरली यहाँ पे भैया poco x3 pro हल्का सा आगे नजर आता है। इवन अगर पबजी की भी बात कर लें गाइस तो यहाँ पे पबजी दोनों में ही एक साथ तो यहाँ पे फ्लैश हो जाता है, लेकिन जब गेम यहाँ पे आगे बढ़ता है, मतलब जब ओपन पूरे तरीके से होना स्टार्ट होता है, तो वहाँ पे Poco X3 Pro clearly बाजी मारता है oneplus nord 2 से। और वहीं पे अगर सेटिंग्स वगैरह की बात कर लें तो यहाँ पे Poco x3 Pro में यहाँ पे बेटर सेटिंग्स है, यहाँ पे स्मूथ और HDR दोनों में एक्सट्रीम मिलता है। वहीं पे OnePlus Nord में HDR में अभी आपको केवल अल्ट्रा का ही फ्रेम रेट का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो इसके बाद अब हम लोग चले चलते हैं यहाँ पे रैम मैनेजमेंट टेस्ट में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी एप्लीकेशन लमसम में ओपन ही है। आपको बता दूं मेरे पास OnePlus Nord जो है उसमें एट जी बी है और पोको में यहाँ पे केवल सिक्स जी बी की रैम है। आप देख सकते हैं भैया OnePlus Nord में शॉपिंग एप्लीकेशन हो चुकी थी क्लोज, और अब भाई यहाँ पे पोको ने भी कुछ एप्लीकेशन को क्लोज करना स्टार्ट कर दिया है। तो आप देख सकते हैं दोनों में ही रैम मैनेजमेंट के इश्यूज हैं। और इसके बाद में अगर हम यहाँ पे जरा गीक बेंच की स्कोर देख लें तो वो भी आप यहाँ पे देख लें, मैंने रन कर दिया। उसके बाद antutu benchmark भी दिखा दूंगा और यहाँ पे मेमोरी की भी स्पीड दिखा दूंगा। लेकिन अगर उससे पहले आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे भैया वन थाउजेंड का लाइक है, तो वो लाइक एम यहाँ पे अचीव करना है अपने को। तो वीडियो पसंद आ गई हो तो भाई प्लीज़ लाइक भी दबा देना, और साथ ही साथ में चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना भूलना नहीं। ये antutu benchmark और गीक बेंच के स्कोर को आप वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हैं। So guys this was all, I hope you like this video, thank you.